आज पटना के एन सिन्हा इंस्टीट्यूट में कोसी तटबंध के बीच बसे लोगों के बुनियादी सवालों पर कोसी नवनिर्माण मंच के द्वारा एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है।
कोसी नदी के तटबंधों के बीच बसे सैकड़ों गाँवों के लोगों की जिंदगी नर्क बन गई है। नीतिगत उपेक्षा की पीड़ा झेल रहे कोसी नदी के दोनों तटबंधों के बीच बसे लोगों की कोई सुध नहीं लेता। सरकार की पुनर्वास नीति की विसंगतियों के कारण आज भी सैकड़ों गाँवों के लोग तटबंधों के बीच ही रहने को मजबूर हैं। तटबंधों के बीच बसे लोगों को हर साल बाढ़ और कटाव की मुश्किलों से दो चार होना पड़ता है। बताते चलें कि सरकार की ओर से गठित कोसी पीड़ित विकास प्राधिकार कहाँ है, क्या कर रहा है, किसी को नहीं पता। कोसी हर साल भारी मात्रा में खेतों में सिल्ट जमा कर देती है, जिससे लोगों की उर्वर भूमि बंजर बन रही है। बावजूद इसके सरकार जो लगान या सेस लेती है वह उर्वर भूमि वाली लेती है।
जो बाँध बना हुआ है कोसी बैरेज जो नेपाल में स्थित है, वहाँ से जो बाँध बनी हुई है उसके बीच के हम लोग रहने वाले हैं और वहाँ से हम लोग आए हैं। कई तरह की समस्याएँ हम लोगों के साथ में है और सरकार इस पर कोई भी पहल लेने के लिए तैयार नहीं है। जैसे कि लगान सबसे बड़ी समस्या है हम लोगों का, जो हम लोगों की ज़मीन उपजती नहीं है, पानी बह रहा है, नदी बह रही है, उस पर भी लगान सरकार ले रही है और उस लगान के ऊपर जो है चार किस्म का सेस भी लिया जा रहा है, जिसको शिक्षा सेस, स्वास्थ्य सेस, सड़क सेस और कृषि विकास सेस के नाम से वो भी वसूला जाता है, जो कि शिक्षा के नाम पर कोई भी चीज़ वहाँ स्कूल नहीं है, पढ़ाने का कोई संसाधन नहीं है, कोई मास्टर नहीं है और उसी तरह से स्वास्थ्य के लिए भी कोई मुकम्मल व्यवस्था सरकार नहीं किया है, वहाँ कोई स्वास्थ्य केंद्र भी नहीं है और सड़क की तो व्यवस्था ही नहीं है, किसी प्रकार का सड़क नहीं है, फिर भी हमसे सेस के नाम से वो सड़क टैक्स लिया जाता है।
इसके अलावा न तो राशन कार्ड है, न ही पीने का पानी। कोई भी सरकारी सहायता इन गाँव वालों तक नहीं पहुँचता। ऐसे में कोसी तटबंधों के बीच बसे गाँवों के लोगों का अंतहीन दर्द खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा।
हमको कुछ नहीं मिला है। पाँच बेर छः बेर घर कटा हुआ है, हमको कुछ नहीं मिला हुआ। हमका इतना है कि जो हमको पुनर्वास दीजिएगा, हमको पुनर्वास दीजिएगा तो हमको घर बनेंगे, रहेंगे, ऐश मौज करेंगे। तीन तीन ठो लड़का है, उसको दो दो ठो बाल बच्चा है, उस भी का नहीं कुछ मिले हैं, नहीं राशन कार्ड बन रहे हैं, नहीं उसका से मतलब कि इंदिरा आवास मिल रहे हैं, कुछ भी के लाभ नहीं मिल रहे हैं।
हर एक साल जो है घर विस्थापित होता है मतलब कटाव जो पानी बहाव होता है उसमें कट जाता है, इसलिए जो दूसरे स्थान पर जाते हैं, इसलिए सरकार से मुआवज़ा मांगने के लिए आए हैं। और सरकार जो है मुआवज़ा नहीं दे रही है और इंदिरा आवास का जो योजना <clears throat> चलाए हुए हैं उसमें भी वंचित रखा हुआ है। और पुनर्वास जो दिया हुआ था उस पर दूसरा आदमी आकर के घर बना लिया है और जो है पुनर्वास भी नहीं मिला है हम लोग को।
कोसी नदी के दोनों तटबंधों के बीच बसे गांवों के लोग अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए बिहार की राजधानी पटना पहुँचे हैं। रविवार को दर्जनों गांवों के लोग अपने बुनियादी सवालों पर विमर्श करने के लिए पटना के एन सिन्हा इंस्टीट्यूट सभागार में जमा हुए और अपनी समस्याओं पर गंभीर चिंतन किया।
जो वहाँ पर हम लोग विस्थापित हो जाते हैं, सबसे दुनिया में सबसे ज़्यादा नदी जो है कोसी नदी धारा प्रभावित करती है, वो धारा बदलती रहती है वो हमेशा। तो वहाँ के बीच के रहने वाले लोग जो है हमेशा दो चार साल में कटते रहते हैं, उनका घर कट जाता है और बस्ती का बस्ती कट जाता है। तो उनको पुनर्वासित करने के लिए जो है सरकार को ज़मीन देनी चाहिए और सरकार से हम लोगों की मांग भी है कि पुनर्वासित करें हम लोगों को, जो भी वहाँ परिवार है उनको पुनर्वासित करें बाँध के बाहर और उनको ज़मीन दे और घर बनाने के लिए जैसे पीएम आवास के तहत पैसा मिलता है वो पैसा दें, जो कोसी के अंदर नहीं दिया जा रहा है। सरकार की दलील है कि कोसी के अंदर अगर हम पैसा देंगे कोसी के अंदर तो वो घर जो है कल कट जाएगा नदी में, इसलिए वहाँ हम पैसा नहीं दे सकते हैं। लेकिन हम यही कहना सरकार से चाहते हैं कि सरकार को ये ध्यान है, इतना ध्यान है कि हम दो लाख रुपया या डेढ़ लाख रुपया जो पीएम आवास के लिए मिलता है उसको देने से वहाँ घर बनाएँगे वो कट जाएगा। और सरकार को फिर लगान लेने के टाइम में सरकार को इन बातों का ध्यान नहीं है। जो हमारी नदी पानी में बह रही है, नदी है, बालू है, सिल्ट है, गाद है और अनुपजाऊ है, जिसका कि हम लोगों से वो ले रख टैक्स वसूला जा रहा है, लगान लिया जा रहा है। उसी सब के चलते जो है हम लोग यहाँ पर एक बातचीत रखे हुए हैं।
बता दें कि कोसी नवनिर्माण मंच की ओर से आयोजित इस बातचीत में बड़ी संख्या में लोग जमा हुए और अपनी बात रखी। इस मौके पर कोसी नवनिर्माण मंच के नेता महेंद्र यादव ने कहा कि कोसी तटबंधों के बीच बसे लोगों की बात करना सिर्फ उनकी बात नहीं है, बल्कि एक सभ्य समाज में न्याय और मानवता का सवाल है। गौरतलब है कि सोमवार से बिहार विधानमंडल के बजट सत्र की कार्यवाही शुरू हो रही है। ऐसे में उम्मीद की जा सकती है कि कोसी तटबंधों के भीतर बसे लोगों की आवाज़ नक्कार खाने में तूती की आवाज़ बनकर नहीं रह जाएगी, यह जरूर सुनी जाएगी।
विकसित बिहार का इथोपिया है कोसी तटबंध के भीतर सुपौल और सहरसा ज़िले का एक बड़ा इलाका जहाँ 400 गाँव बसते हैं। बाढ़ वहाँ से शुरू होती है, लेकिन वो सर, सरकार के बाढ़ के नक्शे में नहीं आता है। सरकार कहती है कि हमने इन लोगों को पुनर्वासित कर दिया है, झूठ बोलती है। जबकि हुआ ये है कि उस इलाके को, उस इलाके में जो लोग बसते थे, उसके कोसी के साथ रहते थे, उनको तटबंधों में कैद करके छोड़ दिया गया। उनके लिए कोई योजना, विशेष योजना नहीं है।
वहाँ आपको एक अस्पताल नहीं मिलेगा, एक स्कूल नहीं मिलेगा, रास्ते नहीं मिलेंगे।
Vimarsh news, Patna.